हेलो फ्रेंड्स मेरा शौक चनल में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं फ्राइट राइस बचे हुए चावलों से विद लिटल ट्वेस्ट इसके लिए हमें चाहिए चार लसन की कलियां बारी कटी हुई एक इंच अद्रक का टुकड़ा वो भी बारी कटा हुई दो हरी मिर्च बारी कटी हुई यहां पे आप हरी मिर्च बड़ा भी सकते हैं और कम भी कर सकते हैं एक प्याज बारी कटी हुई आदा सिम्ला मिर्च बा दो चमज तेल ले लिया है उसको गरम करते हैं और फिर अब इसमें हमने लसन, अद्रक और हरी मिश डाल के उसको थोड़ा सा आदे मिनिट के लिए थोड़ा प्राय कर लेंगे फिर जो हमारी प्याज कटी हुई है उसको भी हम डाल के थोड़ा से सौटे कर लेंगे हमें प्याज को पकाला नहीं है बस थोड़ा सा गुलाबी रंग तक होने तक इसको थोड़ा चलाते रहना है फिर इसमें हमने सिम्ला मिर्च डाल के फिर थोड़ा सा मिक्स किया और उसके बाद हम इसमें गाजा डाल देंगे फिर थोड़ा सा मिला लेंगे इसमें आप अपनी मन प्संद की और भी सबचियां डाल सकते हैं, यह चावल बहुत रिच हो जाते हैं सबचियां डालके, अब हम इसमें काली मिर्च डाल देंगे, थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार, और फिर लाल मिर्च, और यहां पर यह और मैंने फ्राइड राइस मसाल यह बार पीचला लिया हिए आप डाल सकते हैं नहीं भी डाल सकते हैं अब मैं थोड़ा सा मेखकर देती हूँ और फिर अब जो हमारे सत्रेयाम अब को दिकल्ट है वह में इनको एट कर लेंगे और थोड़ा सा पैन को लिला हख्या देश है अब मेर इसमें एक छमच जनका डा चावल डालनेगी आप ये बच्चे वे चावलों के साथ भी बना सकते हैं और एकदम ताजा चावलों के साथ भी बना सकते हैं बच्चे इन्हें बहुत पसंद करते हैं अगर बच्चे सब्जिया नहीं खाते हैं तो आप friends इसमें आराम से कूट कूट के इसमें सबजिया डाल सकते हैं और बच्चों से बहुत तेस्ट ही खाएंगे आप इसमें बीन्स, पनीर, पीस, सब एड़ कर सकते हैं अब इसमें मैंने गार्णिश के लिए थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है और अच्छे से मिक्स कर देती हूँ हमारे बच्चे हुए चावणों से फ्राइड राइस तयार है थोड़ा सा देशी तड़्का, क्ता थोड़ा सा चाईश दड़्का टड़्का ज्येट्पट फ्राइड राइस बनके तयार हैँ गरम गरम आप इसे खाईए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक खीजिए और शेक कीजिए थेंक यू फो वाचिंग